नमस्कार, HARYANA_UPDATE में आपका स्वागत है। ककराला से मोहनपुर रास्ते पर नांगल माइनर पुलिया बना हुआ है जो बिल्कुल टूटा हुआ है। ग्रामीणों ने बताया कि पुलिया निर्धारित स्थान पर बनाया जाए, इसके लिए हम विधायक और सांसद दोनों से मिल चुके हैं। विधायक और सांसद को मौका मुआयना करवा चुके हैं। दोनों ने साइफन सिस्टम बनवाने का पूर्ण आश्वासन दिया था, जिसके फलस्वरूप नहर विभाग के उच्च अधिकारी इसका मुआयना करने भी आए और आश्वासन दिया कि आपके दोनों काम, एक तो रास्ता सीधा करना और साइफन सिस्टम जल्द से जल्द बनवाए जाएंगे, परंतु इस पर अभी पूर्ण रूप से अमल नहीं हुआ है। देखिए ये रिपोर्ट।
हाँ जी, आप कहाँ से हो?
मेरा गांव ककराला है जी, नाम महेंद्र सिंह।
नाम महेंद्र सिंह है।
जी।
क्या डिमांड है, क्या प्रॉब्लम है?
हमारी डिमांड ये है कि ये जो पुल बना हुआ है इस पे साइफन बना दिया जाए।
हाँ जी। हाँ जी।
नीचे से जो बना हुआ है आगे जाके रास्ता बंद है, ये गलत जगह पे बना हुआ है।
अच्छा जी। हाँ जी, हाँ जी।
पीछे से जो रास्ता सीधा आ रहा है इसको बिल्कुल सीधा कर दिया जाए और साइफन बना दिया जाए।
हाँ जी। अच्छा जी। साइफन बना दिया जाए।
जी।
तो अभी क्या चल रहा है इस पे?
अभी ये तोड़ फोड़ कर रहे हैं और यहीं बनाने का विचार कर रहे हैं, जबकि सांसद चौधरी धर्मवीर सिंह ने बता दिया था और इरिगेशन डिपार्टमेंट से अधिकारी आए थे, उनको बताया था कि भाई इनका एस्टीमेट बना के दो और इसको सीधा कर दो और साइफन बना दो, जो एस्टीमेट लगे वो मैं सांसद कोटे से भेज दूंगा। लेकिन इरिगेशन डिपार्टमेंट वालों ने इसका कोई अभी तक एस्टीमेट ही बना के नहीं दिया है।
तो इसका काम अभी चल रहा है, तो इसके बारे में कौन अधिकारी पहुंचे?
हम इनका विरोध कर रहे हैं जी।
विधायक, विधायक यहाँ कोई,
क्या कर रहे हैं, बनने नहीं दिया जाएगा ये सब तो टूट तो लिया ये।
यहाँ पे फिलहाल कोई माइनर का अधिकारी या कोई, कोई नहीं आया है।
कोई नहीं आया जी, बिल्कुल
तो ये रिपेयरिंग कैसे हो रही है?
रिपेयरिंग नहीं हो रही जी, ये तोड़ फोड़ हो रही है।
तोड़ फोड़ हो रही है।
हाँ, इरिगेशन डिपार्टमेंट ही तोड़ फोड़ कर रहा है, गांव वाले नहीं कर रहे, इरिगेशन डिपार्टमेंट तोड़ फोड़ कर रहा है।
हाँ जी,
बाकी हम यहाँ इसको बढ़ने नहीं देंगे जी।
बढ़ने नहीं दोगे
हाँ जी, शांतलाल लंबरदार ककराला। जो ये पुल बन रहा है ये गलत है, गलत दिशा में बना हुआ है। इसके हम सांसद धर्मवीर के पास गए थे, उसने कहा था कि एस डी ओ और जे ई को कहा उन्होंने आगे इसका एस्टिमेट बनाओ, जो इसका खर्चा है वो मैं अपने कोटे से दूंगा और जो इसकी दिशा गलत बन रही है उसको सही करो। अब जो ये गलत उसी जगह बनाते हैं तो हम नहीं बनाने देंगे।
तो आपकी ऑब्जेक्शन रहेगी। तो जी आप
हाँ जी, मैं यहीं से हूँ जी।
यहीं से कहाँ से, गांव भी होगा साहब?
गाँव ककराला बनवारी लाल।
गांव ककराला है।
क्या नाम आपका?
बनवारी लाल।
बनवारी लाल।
हाँ जी।
तो आपकी क्या समस्या है?
हमारी समस्या ये है कि ये जो ये पुल बना हुआ ना, इसकी जगह जैसे जर्जर हो गया, ख़राब हो गया, साइफन सिस्टम बनाओ।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
Siphon system.
Siphon system.
अच्छा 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 अच्छा। साइफन सिस्टम और इसकी हमने बार बार दरख्वास्त की है और हर बार विधायक से भी और प्रशासन को भी और बिजली इसके नहर विभाग को भी। हाँ, कई बार वो करा दिया, आके देख भी गए यहाँ पर, और उन्होंने आश्वासन भी यही दिया था कि हम साइफन बनाएंगे इसको, लेकिन अब ये देखा, अब ये दोबारा तो, इसको तोड़ रहे हैं।
नहर विभाग को भी। अच्छा जी।
और सुना है मैंने, देखो मुझे नहीं पता मेरे पास क्या कागज़ का क्या है, वो कहते हैं हम तो इसको फोड़ कर वैसा ही बनाएंगे जैसा कि ये कह रहे हैं ठेकेदार,
अभी ठेकेदार कह रहे हैं हम तोड़कर वैसा ही बनाएंगे, मतलब आपकी जो डिमांड थी, जो ऑफिसर ने कहा था वैसा नहीं कर रही है।
वैसा ही बनाएंगे, नहीं कर रहे हैं।
तो अभी ऑफिसर से मिले कोई?
नहीं, अफसर से नहीं, विधायकों से, विधायक से ना, अपने संतोष विधायक है, हाँ, यहाँ यहाँ प्रेजेंट थी विधायक है, मौका दिखाया था और उसने कहा था भाई आपका जो पुलिया है ना, ये साइफन सिस्टम बनेगा।
हाँ जी, विधायक साहब से मिले आप? अच्छा जी। साइफन सिस्टम सिस्टम बनेगा और इसको रोड को सीधा करेंगे,
हाँ, तो रोड तो सीधा जैसे रोड, हाँ, हम हम हाँ हाँ, ये ये हाँ, ज़मीन में तो है ये, हाँ, सीधा करो इसको जैसे
बता दो मोहनपुर की तरफ जो निकलता है वो हमारी जमीन में है, नंबरदार की में, वो नहीं निकलने देगा, रास्ता बंद है वहाँ,
इसको
भी।
रास्ता बंद है आगे।
सीधा करें, तो यही डिमांड है आपकी।
हाँ बिल्कुल।
तो गांव वालों का कहना है कि हमारा जो मोहनपुर से ककराला जो रास्ता आ रहा है उसको सीधा किया जाए और जो सरकारी जो रास्ता है उसके अनुसार किया जाए और जो ये पुल है जो साइफन सिस्टम में किया जाए ताकि गांव वालों को कोई परेशानी ना आए।
सीधा क्या रास्ता क्या है जो।
माइनर जो है नांगल मोहनपुर ककराला गांव में जो अभी ऑब्जेक्शन उठ रहा था, अभी हम पहुंचे हैं सरपंच साहब के पास ककराला, तो उनसे पूछते हैं कि इसके रास्ते के बारे में और जो इसमें जल भराव होता है और पब्लिक के डिस्टर्बेंस के बारे में सरपंच साहब से बात करते हैं। सरपंच साहब नमस्कार।
नमस्कार जी।
तो ये अभी आपके गांव वालों ने जो आपका ये माइनर का पुल है इसके बारे में कुछ इकट्ठे हो रहे थे, तो उसके बारे में आपकी राय लेना चाहते हैं।
हाँ जी।
एक तो बोल रहे हैं कि ये हमारी ज़मीन में है, एक ये रास्ता सीधा नहीं है, और अभी यहाँ अपने एमएलए साहब ने रोड भी फाइनल कर दिया, तो अभी रोड का काम भी चालू होने वाला है या हो गया होगा, शुरू हो गया।
हम्म। हम्म। हाँ, कर दिया है। हो गया, शुरू हो रहा है। हाँ।
तो अभी ये जो गांव की ऑब्जेक्शन है तो इस पुल के बारे में क्या बताओगे आप?
पुल के बारे में ये है जी, इस रोड का कोई फ़ायदा नहीं जब तक ये नहीं बन जाएगा ना, इतना रोड का क्या फ़ायदा, ना कोई व्हीकल जा सकते, जब बारिश होती है तो पानी इतना भर जाता है चार चार फुट, ना कोई बूढ़ा आदमी जा सकता है, ना गाड़ी जा सकती, कुछ नहीं जा सकता। फिर फ़ायदा क्या हुआ इस रोड का?
नहीं, रोड का
और, और एक बात और सुन, ये मतलब निजी ज़मीन के अंदर बना दिया, जबकि होनी चाहिए रास्ते के अंदर।
अभी जो पैमाइश हुई थी रोड की, वो तो रास्ते पे ही हुई होगी।
हाँ जी, हाँ रास्ते भी ये तो उसमें आ गया ना, पुल पर बना हुआ था।
अभी जो पैमाइश हुई थी उस पर नया पुल नहीं अलाट किया।
नहीं किया, सांसद ने कह लिया, विधायक ने कह लिया, सबने कह लिया, परंतु और ये महकमा वाले कुछ करते नहीं।
तो अभी आपने एमपी साहब से जो बात कही थी, गांव वालों ने कहा है कि एमपी साहब से भी मिले थे हम और एमएलए साहब से भी नॉलेज में है, तो उनसे आपने बात नहीं की कुछ?
हाँ जी, हाँ हाँ करी थी उन्होंने, बोला हम करवाएंगे अपने कोर्ट से, परंतु ये महकमा वाले नहीं कर रहे।
महकमा वाले नहीं कर रहे।
हाँ महकमा वालों को पता नहीं क्या तकलीफ है।
तो तो महकमा से आप किसी अफसर से मिले हो?
महकमा गए, कई बार गए, वहाँ हो जाएगा, वहाँ हो जाएगा, ये, ये जो झूठे आश्वासन देते हैं।
मौका देखने आए
हाँ मौका देखना आए थे वो।
अच्छा,
हाँ और जब जब
उस टाइम बताया कि साइफन सिस्टम बनाओ।
जब ये कही थी भी ये साइफन बन जाना चाहिए, अब तो कुछ नहीं हुआ। अब ये तोड़ के फिर वैसे ही बना रहे, फिर मतलब क्या हुआ? कल हमें मतलब जो ज़मीन का मालिक है वो रास्ता बंद कर देगा तो वो कहाँ से आएंगे बताओ?
तो आप गांव के सरपंच हो, तो उस नाते से आप महकमे में जेई से, एक्शन से, एससी से किसी से मुलाकात की नहर महकमे में?
हाँ महकमा सारे आए थे, सारे महकमे वाले यहीं आए थे, यहीं मौके पे आए थे।
नहीं, जो अभी ये पुलिया तोड़ के बना रहे हैं, इसके बारे में अभी कुछ बातें हुई है किसी से?
हाँ अब तो ठेकेदार से बात हुई और तो वहाँ तो नहीं हुई। हम तो पता है अब लग गया है ये अब तोड़ रहे हैं और वैसे ही बना रहे हैं, फिर फ़ायदा क्या हुआ?
तोड़ रहे हैं। अच्छा अच्छा, तो इसके बारे में अभी कोई अफसर से बात करके देखो ना आप।
हाँ देखेंगे, अब अब बात करें एक्शन साहब से भी, हर आदमी से मिलेंगे, अधि-, अधिकारियों से मिलेंगे। फायदा क्या हुआ? कल ये जो ज़मीन के मालिक हैं वो बंद कर देंगे, जब कहाँ से जाएंगे बताओ?
हाँ, तो वही तो कह रहे थे, ज़मीन के मालिक ने कहा था कि हम ये पुलिया अब नहीं बनने देंगे, यहाँ से अब मेरी ज़मीन का रास्ता है तो हम अपना रास्ते को बंद करेंगे।
हाँ जी,
कोर्ट में भी केस चल रहा है बताया।
हाँ कोर्ट में किसका रखे हैं?
तो अभी आप एमपी साहब से या एमएलए साहब से या कुछ अधिकारी जो इसके हैं नहर महकमे के, उनसे भी मुलाकात करके इनके बारे में पता करो,
हाँ हाँ करेंगे, अब एमपी साहब से मिलेंगे और अधिकारियों से मिलेंगे।
अधिकारियों से मिले।
हाँ।
तो अभी हम बात कर रहे थे ककराला के सरपंच साहब से, उन्होंने भी ये जो पुल है और ये किसी की ज़मीन में रास्ता बताया है, जिसके बारे में इसको पैमाइश, जो सरकारी पैमाइश अभी रोड की हुई है उसको जायज़ हुई है, पुल सीधा बताया है उसमें, पर अधिकारियों की नॉलेज में पता नहीं है कि नहीं है।
तो इसको गांव वालों की मांग है कि हमारा जो अभी रोड जो क्लियर हुआ है, एमएलए साहब ने जो रोड ककराला से मोहनपुर का जो अलर्ट करवाया था, अभी काम शुरू हो गया है उस पर, वो गांव वालों की डिमांड पे एमएलए साहब से दरखास्त दरखास्त लगा रहे हैं कि इस पुल को भी सीधा किया जाए और साइफन बनाया जाए।